Hello everyone, welcome to Knowledge Mall. तो आज की जो वीडियो है इसमें हम लोग आज स्टार्ट कर रहे हैं class 8 के लिए NCERT का हिस्ट्री में हमारे अतीत थर्ड में पहला चैप्टर आज हम लोग करेंगे। पहला चैप्टर है कैसे, कब और कहाँ। उसके बाद होमवर्क के लिए आप लोग नेक्स्ट चैप्टर जरूर पढ़ के रखें। चैप्टर 2 व्यापार से साम्राज्य तक कंपनी की सत्ता स्थापित होती है। इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ लें ताकि चैप्टर पढ़ने के बाद जब आप एमसीक्यू लगाते हैं तो आपको काफ़ी सुविधा भी होती है और दोबारा से रिवीजन भी हो जाता है। और इसमें जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं या तो वो एग्ज़ाम में आए हुए हैं या फिर वो एग्ज़ाम में आने की बहुत ही संभावना है। चूँकि आजकल जितने भी एग्ज़ाम हो रहे हैं उसमें आपको NCERT बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो चलिए देखते हैं आज का चैप्टर फर्स्ट, कैसे, कब और कहाँ में पहला क्वेश्चन। सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में लॉर्ड क्लाइव ने निम्नलिखित में से किसे हिंदुस्तान के नक्शे तैयार करने का काम सौंपा था? आंसर है ऑप्शन बी, रेनेल को। सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में लॉर्ड क्लाइव ने रेनेल को हिंदुस्तान के नक्शे तैयार करने का काम सौंपा था। रेनेल द्वारा तैयार इस तस्वीर में, ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं इसे आप ध्यान से देख सकते हैं कि इस तैयार में इस तैयार किए गए इस तस्वीर में दिखाया गया है कि भारत के लोग स्वेच्छापूर्वक अपने प्राचीन पवित्र ग्रंथ ब्रिटिश सत्ता की प्रतीक ब्रिटेनिया को सौंप रहे हैं, जैसे कि वो उसे भारतीय संस्कृति की रक्षा के लिए आने का आग्रह कर रहे हों। बंगाल के प्रथम गवर्नर कौन थे? आंसर है option A, Robert Clive. Robert Clive Bengal का प्रथम गवर्नर था जो सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ साठ तक बंगाल का गवर्नर रहा। इसके शासनकाल में सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध हुआ तथा इसे बंगाल में द्वैत शासन का जनक माना जाता है। बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? आंसर है option B, Warren Hastings. Bengal के प्रथम गवर्नर जनरल सत्रह सौ चौहत्तर से सत्रह सौ पचासी तक वॉरेन हेस्टिंग्स था। रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के तहत वॉरेन हेस्टिंग्स को बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल बनाया गया था। अब थोड़ा डिटेल जान लेते हैं कि बंगाल का जो गवर्नर जनरल का कार्यकाल रहा वो सत्रह सौ तिहत्तर से अठारह सौ तैंतीस तक रहा। इसका मतलब ये है कि अगर पार्टिकुलर आपसे वॉरेन हेस्टिंग्स का पूछा जाए तो वो सत्रह सौ चौहत्तर से सत्रह सौ पचासी तक रहा। लेकिन ऐसे जो बंगाल के जो गवर्नर जनरल रहे, इनमें कई गवर्नर जनरल आए इस बीच, तो इस बीच सत्रह सौ तिहत्तर से लेकर सत्रह अठ, सॉरी, अठारह सौ तैंतीस तक का कार्यकाल रहा बंगाल का गवर्नर जनरल का। अठारह सौ तैंतीस फिर जो है अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट के द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया। इस तरह से भारत का प्रथम गवर्नर जनरल विलियम बेंटिक बना, जिसका कार्यकाल अठारह सौ अट्ठाईस से अठारह सौ पैंतीस तक था।
अब भारत का गवर्नर जनरल, चूंकि अब भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन रहा, विलियम बेंटिक। इसके बाद भी कई गवर्नर जनरल आए। तो भारत का गवर्नर जनरल का जो कार्यकाल रहा 1833 से लेकर अठारह तक रहा। अब है कि अठारह के विद्रोह के समय लॉर्ड कैनिंग ये भारत का गवर्नर जनरल था। यह कंपनी का अंतिम गवर्नर जनरल था और अब जो है से भारत का पहला वायसराय बनाया गया। वायसराय, फिर कई वायसराय भी आए, तो वायसराय का कार्यकाल अठारह से लेकर उन्नीस तक रहा। ठीक है, फिर 15 अगस्त 1947 से 21 जून 1948 तक लॉर्ड माउंटबेटन स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल के रूप में रहे। फिर स्वतंत्र भारत का प्रथम और अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल तो ये सी राजगोपालाचारी 1948 से 1950 तक रहे। A history of British India, British Bharat का इतिहास के लेखक कौन है? आंसर है ऑप्शन सी जेम्स मिल। 1817 ईस्वी में स्कॉटलैंड के अर्थशास्त्री और राजनीतिक दार्शनिक जेम्स मिल ने तीन विशाल खंडों में a history of British India नामक किताब लिखी। इस किताब में उन्होंने भारत के इतिहास को हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश इन तीन कालखंडों में बांटा था। राष्ट्रीय संग्रहालय और राष्ट्रीय अभिलेखागार कहाँ स्थित है? आंसर है ऑप्शन ए नई दिल्ली में। भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार 1920 के दशक में बनाया गया था। इसका निर्माण दिल्ली में किया गया था। भारतीय इतिहास के औपनिवेशिक युग से क्या अभिप्राय है? आंसर है ऑप्शन डी ब्रिटिश काल। जब एक देश पर दूसरे देश के दबदबे से राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक बदलाव आते हैं तो इस प्रक्रिया को औपनिवेशीकरण कहा जाता है। भारत में अंग्रेजों की सत्ता को बहुत सारे इतिहासकार ने औपनिवेशिक युग की संज्ञा दी है। 1817 ईस्वी में भारत के इतिहास को हिंदू, मुस्लिम तथा ब्रिटिश नामक तीन कालों में बांटने वाला स्कॉटलैंड का अर्थशास्त्री और राजनीतिक दार्शनिक कौन थे? आंसर है इसका ऑप्शन सी जेम्स मिल। औपनिवेशिक शासनकाल में जनगणना के जरिए निम्न जानकारियां प्राप्त की जाती थी। आंसर है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। भारत के सभी प्रांतों में रहने वाले लोगों की संख्या, भारत में रहने वाले सभी लोगों की जाति, भारत में रहने वाले सभी लोगों के व्यवसाय। 19वीं सदी के आखिर के से हर 10 साल में जनगणना प्रारंभ की गई। जनगणना के जरिए भारत के सभी प्रति में रहने सॉरी सभी प्रांत में रहने वाले लोगों की संख्या, उनकी जाति, इलाके और व्यवसाय के बारे में जानकारियां इकट्ठा की जाती थी। इसके साथ साथ वानस्पतिक सर्वेक्षण, प्राणी वैज्ञानिक सर्वेक्षण, पुरातात्विक सर्वेक्षण, मानव शास्त्रीय सर्वेक्षण, वन सर्वेक्षण इत्यादि कई दूसरे सर्वेक्षण भी शामिल थे। ब्रिटिश काल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और बताएं कि कौन सा कथन सत्य है। आंसर है ऑप्शन सी, केवल एक और तीन। कि हिंदुस्तान के नक्शे तैयार करने का कार्य रॉबर्ट क्लाइव ने जेम्स रेनेल को दिया था, ये सही है। भारत का प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग था। तो ये दोनों ही कथन इसमें सत्य हैं। दो ऑप्शन जो है ये गलत है कि रॉबर्ट क्लाइव भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था, ये कथन गलत है क्योंकि भारत के प्रथम गवर्नर जनरल ये लॉर्ड विलियम बेंटिक थे। 1833 के चार्टर एक्ट के द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया था। लॉर्ड कैनिंग भारत का अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम वायसराय था। इनमें से किसे ड्यूक ऑफ कनॉट की पदवी दी गई थी? आंसर है ऑप्शन बी, राजकुमार आर्थर को। ब्रिटेन की रानी विक्टोरिया का तीसरा बेटा राजकुमार आर्थर को ड्यूक ऑफ कनॉट की पदवी दी गई थी। तो ये थे आज के class 8 में NCERT History में चैप्टर पहला था कैसे, कब और कहाँ। इससे जितने भी इम्पोर्टेंट एमसीक्यू बन पाए उन सारे एमसीक्यू को मैंने दिया और ये एग्ज़ाम में पूछे भी गए हैं और जो कुछ क्वेश्चन इसमें वैसे भी इंक्लूड किए गए हैं जो एग्ज़ाम के व्यू से काफ़ी इम्पॉर्टेंट हैं। तो अब आपको नेक्स्ट एमसीक्यू लगाने के लिए चैप्टर टू पढ़ के रखना है आ, class 8 का। व्यापार से साम्राज्य तक कंपनी की सत्ता स्थापित होती है। इस चैप्टर को अच्छे से जरूर पढ़ लें ताकि जब आप इसका एमसीक्यू लगाएं तो आपका ये दोबारा से रिवीजन अच्छे से हो सके। तो वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।